हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव और आप देख रहे हैं Beats For Biology. तो ये इंडिया का जो बेस्ट क्रैश कोर्स जो नीट के लिए चल रहा है, आज हम लोग इसमें बात करने वाले हैं The Living World के बारे में। The Living World का आज लेक्चर नंबर थ्री है, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे Taxonomical Categories के बारे में। क्लासिफिकेशन में बहुत इंपॉर्टेंट होती है इस चीज की जरूरत। टोटल सेवन Taxonomical Categories हमारे पास होते हैं। ये तो आज थियरी सेशन है, इसकी प्रैक्टिस सेशन रोज शाम चार बजे Unacademy के स्पेशल class में चलती है, जो बिल्कुल फ्री है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे की तरफ मिल जाएगा। अगर तुम ये टारगेट कर रहे हो 360 बाई 360, तो ये सीरीज तुम्हारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये Telegram Channel है Beats For Biology, यहां पे सारे लेटेस्ट अपडेट्स जो भी नीट से रिलेटेड हैं वो सारे लेटेस्ट अपडेट्स यहां पे मिलते रहते हैं। ये हंड्रेड डेज का क्रैश कोर्स का स्केड्यूल है जो फोर्टीन्थ दिसंबर से स्टार्ट होगा और अप्रॉक्स थर्टी फर्स्ट मार्च तक ये चीज चलेगी। इसमें अगर मैं बात करूं, रोज शाम चार बजे और रोज रात नौ बजे Unacademy के स्पेशल class में यहां पे हम लोग प्रैक्टिस करते हैं काफी सारे एमसीक्यूज की। डेली 75 क्वेश्चन एक class में, तो दो class मिलाकर डेली हम 150 क्वेश्चंस करते हैं। अगर ऐसे ही करते रहे तो नीट एग्जाम तक लगभग हम बीस हजार क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर चुके होंगे। सारे लिंक डिस्क्रिप्शन में तुम्हें मिल जाएंगे। अब बात आती है कि जो class चलने वाली है Unacademy के स्पेशल class में, वो फ्री होगी या पेड होगी। तो वो बिल्कुल फ्री है, लेकिन वहां पे एक कोड का तुम्हें यूज करना होगा, KUMARLIVE। ये कोड तुम जैसे ही यूज करोगे मेरे सारे sessions तुम्हारे लिए फ्री हो जाएंगे जितने भी स्पेशल class में होने हैं। तो ये अनलॉक करने के लिए कोड है KUMARLIVE। ये Unacademy का SUBSCRIPTION प्लेटफॉर्म है। अगर तुम Unacademy पे SUBSCRIPTION प्लेटफॉर्म में आना चाहते हो, मिस Unacademy का जो पेड प्लेटफॉर्म है, जो कि बहुत ही, जो बात करते हैं ना, अगर तुम कहीं की बात करो, अगर कोटा की मैं बात करूं तो लगभग लाखों रुपए लग जाते हैं, या कहीं की भी बात करें, लेकिन यहां पे प्राइस जो Unacademy ने है वो बहुत ही अफोर्डेबल बना दिया। छह महीने की जो प्राइस है वो अट्ठाईस हजार रुपए है, जिसमें KUMARLIVE कोड यूज करोगे तो टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो ये चीज आ जाएगी तुम्हारी पच्चीस हजार दो सौ में। ऐसे ही कई सारे SUBSCRIPTION के प्लान हैं और Unacademy के फीचर्स पूरे इंडिया में बच्चे बच्चे को मालूम है कि Unacademy बेहतरीन फीचर्स दे रही है। चाहे टेस्ट सीरीज की बात करें, चाहे live class interaction की बात करें, चाहे डाउट सॉल्विंग की बात करें, सब कुछ बिल्कुल ऑसम लेवल का। ये Unacademy का आइकनिक प्लेटफॉर्म है जिन पे AIIMS के जो टॉपर्स बच्चे होते हैं, या जो मौलाना आजाद या जो इंडिया के टॉप मेडिकल कॉलेजेस के बच्चे हैं, उनके गाइडेंस में भी बच्चे रहते हैं। वो पर्सनल कोच होते हैं उनके लिए, और स्टडी प्लानर उनको मिलती रहती है कि वीकली स्टडी को कैसे प्लान किया जाए, वीक वाइज, मंथ वाइज, है ना, ये सब चीजें कैसे प्लान करनी है, ये सब वो बताएंगे आपको।
चैप्टर स्टार्ट होता है, नाम है द Living World, और इसका टॉपिक है आज जो बात करने वाले हैं वो है Taxonomical Categories. ओके, एक एक वर्ड पे फोकस करेंगे। बात आती है क्लासिफिकेशन की। क्लासिफिकेशन में अगर हल्की सी भी गड़बड़ी हुई किंगडम से लेकर स्पेसीज तक आने में, मानकर चलते हमने class को छोड़ दिया, हमने ऑर्डर को छोड़ दिया, पूरी तरह से क्लासिफिकेशन गलत हो जाती है। तो क्लासिफिकेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। ये सिंगल स्टेप प्रोसेस नहीं है, इसमें हायरार्की ऑफ स्टेप्स लगते हैं। Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, ऐसी ये चीजें चलती हैं। तो बताओ जल्दी से, सबसे बड़ा यूनिट कौन हुआ? किंगडम। सबसे छोटा यूनिट कौन हुआ? सबसे छोटा यूनिट कौन हुआ? स्पेसीज। क्या मैं कह दूं सारे यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन हैं, क्योंकि क्लासिफिकेशन में तो सबकी जरूरत पड़ी है। लेकिन पूछा जाए basic unit of classification, answer species. Biggest unit of classification, answer kingdom. Unit of classification तो सारे हो जाएंगे, सिंपल सी बात है ये। तो क्लासिफिकेशन एक सिंगल स्टेप प्रोसेस नहीं है, इसमें कई सारे हायरार्की ऑफ स्टेप्स यहां पे होते हैं। हायरार्की का मतलब लेवल। जैसे स्कूल में बात करूं, ऊपर में चेयरमैन है, उनके नीचे डायरेक्टर हैं, उनके नीचे प्रिंसिपल हैं, उनके नीचे वाइस प्रिंसिपल हैं, उनके नीचे एचओडीज हैं, उनके नीचे Teachers हैं, फिर कई सारे स्टाफ्स हैं। ऐसे ही यहां पे भी एक ऑर्डर पूरा का पूरा होता है। Each step represents a category. यहां पर वर्ड में काफी कंफ्यूजन होता है लोगों को। जैसे एक वर्ड है, रैंक है, स्टेप है, यूनिट है, लेवल है, टैक्सॉन है, इस वर्ड्स हम लोग यहां पे क्लियर करेंगे। Taxonomical Categories हमारे पास कितने हैं टोटल? 7 हैं। और टैक्सोनॉमिकल हायरार्की पूरा का पूरा बोल सकते हैं कि एक हायरार्की तैयार हो गया है हमारा, टैक्सोनॉमिकल हायरार्की जिसको बोलते हैं। सारे यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन है टोटल 7 के साथ। टैक्सॉन की बात करें और टैक्सा की बात करें तो डिफरेंस क्या है वो समझते हैं। जैसे किंगडम मैंने लिया एनिमेलिया, एनिमेलिया जो है वो टैक्सॉन है, जो किंगडम मैंने लिया वो कैटेगरी है। ये तो बात पक्की है कि सात के सात Taxonomical Categories हैं। किंगडम के बगल में जो मैंने एनिमेलिया लिया वो एक टैक्सॉन है, लेकिन अगर मैंने किंगडम एनिमेलिया के नीचे अगर मैंने फाइलम कॉर्डेटा ले लिया, उसके नीचे क्लास मैमलिया ले लिया, क्या मैं कई सारे टैक्सॉन्स को ले रहा हूं? अगर कई सारे टैक्सॉन्स को मैं ले रहा हूं तो क्या उसका प्लुरल टैक्सा हो सकता है? इसलिए एनसीईआरटी ने बोला है कि उसका जो प्लुरल होगा वो टैक्सा होगा। इसके बाद एनसीईआरटी ने बताया है कि जो Taxonomical Categories हैं और जो हायरार्की हैं उनको हम एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। एग्जाम्पल है हमारा इंसेक्टा। इंसेक्टा आर्थ्रोपोडा में आने वाला एक बहुत बड़ा class है। इंसेक्टा जैसे ही मन में आता है ये बात तो आ ही जाती है कि ज्वाइंटेड अपेंडेजेस होंगे, जितने भी होंगे सारे के सारे ज्वाइंटेड होंगे उनके लेग्स। कितने पेयर होंगे? तो 3 पेयर होंगे। जैसे कॉकरोच का मैं एग्जांपल बताऊं, प्रोथोरेसिक लेग 2, मेटाथोरेसिक लेग 2, बीच में मेसोथोरेसिक लेग 2, तो टोटल कितने पेयर हो गए? 3 पेयर यहां पे आ गए।
तो यहाँ पर एनसीईआरटी ने वो एग्जांपल से समझाया है। अब यहाँ से बात बहुत इंपॉर्टेंट, जहाँ से खुद ही एनसीईआरटी ने लिखा है, इसे याद रखना है। Remember, group represents category, category further denotes rank, each rank और taxon in fact represents a unit of classification. पहले तो इस लाइन को समझते हैं, मैंने इसको चीज लिख रखा है नीचे समझने के लिए, बहुत ही बेहतरीन। देखो जरा, रैंक, स्टेप, यूनिट और लेवल, ये चारों चीजें सेम होती हैं। रैंक, स्टेप, यूनिट, लेवल, चारों चीजें क्या हैं यहाँ पे सेम होती हैं। रैंक, स्टेप, यूनिट, लेवल यहाँ पे सेम है। अब मैंने क्या बोला यहाँ पे एनसीईआरटी की लाइन देखना, ग्रुप रिप्रेजेंट्स कैटेगरी, कैटेगरी को ही हम ग्रुप बोल सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है, और टैक्सॉन को भी हम ग्रुप यहाँ पे बोल सकते हैं। कैटेगरी डिनोट्स रैंक, बात सही है, ये भी बोल सकता हूँ मैं, टैक्सॉन रिप्रेजेंट्स रैंक। एक एग्जांपल से समझते हैं, किंगडम एक कैटेगरी है, स्पीसीज एक कैटेगरी है। मैंने एक बड़ा कैटेगरी ले लिया और एक सबसे छोटा कैटेगरी ले लिया। टैक्सॉन में मैंने एग्जांपल ले लिया प्लांटी का, और टैक्सॉन में मैंने एक एग्जांपल ले लिया ट्रिटिकम एस्टिवम का। अगर मैं कह सकता हूँ कि category represents rank, taxon represents rank या ग्रुप रिप्रेजेंट्स रैंक, ऐसे अगर बोला जा सकता है तो ये भी तो बोल सकता हूँ ना, kingdom represents rank, Plantae represents rank, species represents rank और ट्रिटिकम एस्टिवम रिप्रेजेंट्स रैंक। क्या ऐसा बात बोला जा सकता है? अब मैं पूरे को बोल रहा हूँ कि category taxon both represents rank, दोनों रैंक को ही तो बता रहे हैं एग्जाम्पल के तौर पे, बात समझना। जैसे क्या मैं बोल रहा हूँ, मैं किंगडम अगर बोल रहा हूँ, किंगडम पे मैंने एग्जाम्पल ले लिया किसका, एनिमेलिया का अगर एग्जाम्पल मैंने ले लिया, तो किंगडम में अगर मैंने एनिमेलिया लिया है तो बताओ ये जो चीज है क्या ये बोल सकता हूँ अगर मैं कि किंगडम रैंक पे एनिमेलिया आती है? अब वो चीज रिलेट कर पा रहे होगे तुम। Group represents category, category further denotes rank, category भी तो बता रही है ना रैंक को। सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं ना, आर्मी में कोई लेफ्टिनेंट है, क्या लेफ्टिनेंट एक रैंक है? लेफ्टिनेंट पे मानकर चलते हैं लेफ्टिनेंट अमर सिंह, तो लेफ्टिनेंट अमर सिंह जो आया है यहाँ पे, लेफ्टिनेंट एक रैंक है जो अमर सिंह को मिली है, तो ये एनिमेलिया अमर सिंह है, और जो किंगडम है वो उसका जो मिल रहा है पोस्ट मिला है उसका कि लेफ्टिनेंट है वो। सिंपल सा एग्जांपल, जैसे मानकर चलते हैं डीएम की बात करते हैं, ठीक है, डीएम की बात करते हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, मानकर चलो कि डॉक्टर अनिल कुमार है कोई, है ना, डॉक्टर अनिल कुमार है, ये डीएम है, तो क्या बोला जा सकता है डीएम यहाँ पर कैटेगरी हो गया जिसको बोल रहे हैं किंगडम, और बाकी यहाँ पर ये, तो बताओ इधर वाले तो हमेशा चेंज होते रहेंगे, लेकिन इधर वाले तो हमेशा फिक्स्ड रहेंगे ये। तो बस ये एग्जांपल से एनसीईआरटी ने तुम्हें समझाने की कोशिश की है। क्लियर है यहाँ तक? हाँ, अब इस बात को समझना, एक बार फिर से लाइन पढ़ेंगे। Group represents category, category further denotes rank, each rank या taxon in fact represents a unit of classification. ये लाइन क्लियर होगी पूरी तरह से।
आगे की लाइन और भी खूबसूरत है। एनसीईआरटी कहती है जितने भी टैक्सोनॉमिकल ग्रुप्स हैं, या बोली है कैटेगरीज, टोटल सेवन है हमारे पास, आर डिस्टिंक्ट बायोलॉजिकल एंटिटीज। एक एक वर्ड को पहले समझते हैं इस लाइन की। डिस्टिंक्ट का मतलब अलग, एंटिटीज का मतलब क्या होता है? मेंबर। यहां पर जो बात बोला गया है वो मेंबर से। मेयरली का मतलब होता है ओनली, मॉर्फोलॉजिकल जान ही रहे हो जो बाहर से, एग्रीगेट्स का मतलब होता है ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स। ठीक है, क्या बोलना चाह रही है एनसीईआरटी कि जितने भी टैक्सोनॉमिकल ग्रुप्स हैं उसमें सिर्फ अलग-अलग मेंबर ही नहीं है, मेंबर तो हैं ही अलग-अलग, सिर्फ अलग-अलग मेंबर ही नहीं है, उनके बीच में कई सारे सिमिलरिटीज भी देखने को मिलती हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैंने एग्जाम्पल लिया, मानकर चलो जीनस का, जीनस में मैंने एग्जाम्पल लिया सोलेनम का। सोलेनम में आलू भी आ जाएगा, बैगन भी आ जाएगा, टमाटर भी आ जाएगा। क्या मैं कह सकता हूं आपस में सब में मॉर्फोलॉजिकल सिमिलरिटीज भी मिल रही हैं और अलग-अलग मेंबर भी हैं? अब लाइन को पढ़ना, These taxonomical groups categories are distinct biological entities. अलग-अलग मेंबर्स भी हैं और सिर्फ उसमें मॉर्फोलॉजिकल एग्रीगेट्स ही नहीं है, मेंबर्स भी उसमें क्या है, अलग-अलग मेंबर देखने को मिलते हैं। इसी तरह सात टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज हैं। फाइलम टर्म एनिमल के लिए यूज होता है और डिवीजन टर्म प्लांट के लिए यूज होता है। ठीक है, और इसके बीच में कई सारे सिमिलरिटीज देखते हैं, कई सारे डिसिमिलरिटीज हम देखते हैं। ये स्लाइड बिल्कुल जबरदस्त, यहां से कई तरह के क्वेश्चन तुम आराम से कर पाओगे अगर ये स्लाइड तुम अच्छे से समझ गए तो। ये पूरा का पूरा मैं बोल सकता हूं टैक्सोनॉमिकल हायरार्की है। सबसे छोटा स्पीसीज है, सबसे बड़ा किंगडम है। किंगडम को बिगेस्ट कैटेगरी बोलते हैं और स्पीसीज को लोएस्ट कैटेगरी बोलते हैं। या फंडामेंटल यूनिट पूछा जाए यही होगा, बेसिक यूनिट भी पूछा जाए तो स्पीसीज ही होगा। ओके, सबसे पहली बात एनसीईआरटी का एरो मत देखना, एनसीईआरटी में नीचे से ऊपर की तरफ दिखाया गया है, मैंने एक ही में दोनों चीजें समझाई हैं। मैंने बोला कि किंगडम से लेकर स्पीसीज तक चलेंगे, नेक्स्ट मैं बोल रहा हूं कि स्पीसीज से लेकर किंगडम तक चलेंगे। सबसे पहले मैं इधर वाले के पोर्शन को निपटाता हूं। देखो यहां पे स्पीसीज है और सबसे बड़ा कौन है, किंगडम है। स्पीसीज से अगर मैं किंगडम की तरफ जा रहा हूं, ये वाला एरो देखना मेरा वाला, अगर स्पीसीज से किंगडम की तरफ जा रहे हैं तो क्या मैं बोल सकता हूं यहां पे सबसे पहली बात, क्या कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती चली जाएगी? कैसे बढ़ेगी कॉम्प्लेक्सिटी वो देखते हैं। जैसे जैसे ऊपर की तरफ बढ़ते चले जाएंगे कॉम्प्लेक्सिटी बहुत ही बढ़ती चली जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मुझे किंगडम प्लांटी और किंगडम एनिमेलिया को रिलेट करना है तो 500 कैरेक्टर में क्या पता 20 कैरेक्टर ही हो प्लांटी में और 500 कैरेक्टर हो एनिमेलिया में, मुश्किल है ना, कॉम्प्लेक्सिटी वहां पर पैदा तो हो ही रही है। लेकिन अगर मैं बात करूंगा वही चीज स्पीसीज के बारे में, अगर नीचे आएंगे तो क्या लेस कॉम्प्लेक्स हो रहा है? क्योंकि जैसे मानकर चलो एक ही स्पीसीज के मानकर चलो मेंबर हैं तो आपस में तो सिमिलरिटीज देखने को मिलेगी ना। जीनस में ही चलते हैं, पोटैटो में और ब्रिंजल में क्या आपस में सिमिलरिटीज देखने को मिलेगी ना ज्यादा से ज्यादा? तो स्पीसीज लेवल पे क्या होता है, लेस कॉम्प्लेक्सिटी है। जैसे जैसे ऊपर जाएंगे तो कॉम्प्लेक्सिटी का लेवल बढ़ता जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, अगर मैं नीचे से ऊपर जा रहा हूं तो ऊपर क्या होगा, लेस सिमिलरिटीज होती चली जाएंगी। ऊपर जो सिमिलर कैरेक्टर्स हैं वो लेस होते चले जाएंगे, नीचे अगर आओगे तो मोर सिमिलर कैरेक्टर्स इसमें देखने को मिलेंगे। ऊपर जाओगे तो लेस स्पेसिफिक, नीचे आओगे अगर स्पेसीज तक तुम आओगे तो यहां पे मोर स्पेसिफिक ये चीजें होती चली जाएंगी। अगर मैं बोल रहा हूं सैपिंडल्स, तो ये बात, चलो एग्जांपल सिंपल लेते हैं। अगर मैं बोल रहा हूं सोलेनेसी, तो सोलेनेसी बोलने से ये बात स्पेसिफिक नहीं होती कि मैं आलू की बात कर रहा हूं या टमाटर की बात कर रहा हूं या बैगन की बात कर रहा हूं। लेकिन अगर मैं जिक्र कर रहा हूं सोलेनम ट्यूबरोसम, तो ये बात तो पक्की है कि आलू की ही बात चल रही है। सोलेनम निग्रम की बात कर रहा हूं तो ये तो बात पक्की है कि मैं कोई की ही बात चल रही है। सोलेनम मेलोंजेना, तो बात पक्की है कि ब्रिंजल की ही बात चल रही है। तो नीचे आएंगे तो क्या स्पेसिफिक कैरेक्टर बढ़ता चला जाएगा, तो यहां पर स्पेसीज की तरफ आओगे तो स्पेसिफिक कैरेक्टर बढ़ता जाएगा, इधर लेस स्पेसिफिक होता जाता है। नेक्स्ट, स्पेसीज से अगर मैं किंगडम की तरफ चलूंगा तो लेस कॉमन कैरेक्टर्स, ऊपर जाएंगे तो लेस कॉमन कैरेक्टर्स और इधर जाएंगे तो मोर कॉमन कैरेक्टर, सिंपल बात है। इधर देखते हैं अगर स्पेसीज से किंगडम की तरफ जा रहे हैं तो यहां पर मोर जनरल कैरेक्टर्स और यहां पे लेस जनरल कैरेक्टर्स यहां पे होते हैं, क्योंकि नीचे स्पेसिफिक तो स्पेसिफिक का उल्टा क्या हो जाएगा, जनरल, तो दोनों आपस में अपोजिट होते हैं यहाँ पे। अब आगे की बात, एक चीज क्लियर है, तुमसे पूछा जाए यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन तो सारे हैं। बेसिक यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन अगर पूछा जाए तो स्पीसीज है, और बिगेस्ट यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन पूछा जाए तो किंगडम है। अब एक बात एनसीईआरटी आगे लिखती है, मैं उस लाइन को पढ़ता हूं। एनसीईआरटी लिखती है, lower the taxa more are the characteristics that the members within the taxon share. Higher the category, greater is the difficulty of determining the relationship to the other taxa at the same level. Page number 11 के ऊपर की दो तीन लाइन है, समझना इसको जरा। अगर मैं ऊपर जाऊंगा तो कॉम्प्लेक्सिटी तो पैदा होगी ही, इस बात से मैंने समझाने की कोशिश की है। लेकिन अगर सेम ऑर्डर में ही बात करें, O1, O2, O3, family में F1, F2, F3, genus में G1, G2, G3, तो इसमें आपस में अगर देखेंगे तो आपस में कई सारी सिमिलरिटीज देखने को मिलती हैं। आपस में चीजें आसान हैं, ऊपर में चीजें मुश्किल होती हैं। जैसे मैं O1, O2 की बात करूं तो आसान है, लेकिन अगर ये दोनों की मैं बात करूं तो सिमिलर कैरेक्टर्स काफी कम देखने को मिलते हैं। ओके, ये चार्ट बहुत ही बेहतरीन, इस चार्ट में सारी चीजें आ जाती हैं जो हमें याद रखनी है। स्पीसीज है इधर, स्पीसीज है इधर, और स्पीसीज से हम चल रहे हैं किंगडम की तरफ, ठीक है। अगर मैं बोलूंगा तुमसे पूछा जाएगा जीनस का डेफिनेशन पर पहले आते हैं। जीनस का definition group of related species, family का definition group of related genus या जेनरा, ऑर्डर का definition group of related families, class का definition group of related order, phylum का डेफिनेशन या डिवीजन का definition group of related class, kingdom का डेफिनेशन क्या हो जाएगा, ग्रुप ऑफ रिलेटेड डिवीजन या फाइलम। क्लियर है ये बात? देखो यहां पे एक एग्जांपल है, यहां पे प्लांटी। तो प्लांटी में कौन कौन आ जाएंगे, ब्रायोफाइटा, सॉरी प्लांटी और एनिमेलिया ये किंगडम में आते हैं। दो ही तरह के तो किंगडम एग्जिस्ट करते हैं हमारे नेचर में, प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम, जो सबसे पहली बार लीनियस ने बताया था। दूसरी चीज, डिवीजन टर्म प्लांट के लिए आता है, फाइलम टर्म एनिमल्स के लिए आता है। मैं बोलूंगा प्लांटी में टोटल कितने डिवीजन्स यहां पे लिख रखे हैं, चार होते पांच हैं, एल्गी, ब्रायो, टेरिडो, जिम्नो और एनजीओ। तो ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्मी और एंजियोस्पर्मी। नेक्स्ट आगे बढ़ो, एनिमेलिया में जो फाइलम आने वाले हैं वो कौन कौन से हैं, नॉन कॉर्डेटा और चीज क्या आ जाएगी, कॉर्डेटा। आगे बढ़ो, क्लास में आ जाओ। एंजियोस्पर्मी के दो क्लासेस होते हैं, एक होता है मोनोकॉट और एक होता है डाइकॉट होता है। इसके बाद नीचे कॉर्डेटा की अगर बात करूं मैं तो कॉर्डेटा में कौन कौन से क्लासेस आ रही हैं, Mammalia, fishes, amphibians, reptiles, birds. ठीक है, इसको परम ट्रिक से याद रखते हैं, P A R A M. ऐसे ही इवोल्यूशन में भी बात हुई है। पी फॉर पाइसेस जिसमें मछलियां आती हैं, A for amphibians, R for reptiles, A for Aves, M for mammals. Next आते हैं हम लोग इसमें ऑर्डर में। डाइकॉट की अगर बात करें तो इसमें दो ऑर्डर की बात यहां पे चली है, एक पॉलीमोनियल्स और एक सेपेंडल्स। मैमलिया में दो ऑर्डर हैं, प्राइमेटा और कार्निवोरा। अब यहां पर काम की बात, फैमिली कौन कौन से आएंगे पॉलीमोनियल्स में, सोलेनेसी आएगा और कॉन्वोल्वुलेसी आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत नीट में आने के पूरे चांसेस पॉलीमोनियल्स के। तो पॉलीमोनियल्स में दो फैमिली यहां पे आती है, सोलेनेसी और कॉन्वोल्वुलेसी। पूछा जाएगा कौन से कैरेक्टर पे बेस्ड हैं, फ्लोरल कैरेक्टर्स। सैपेंडल्स की बात करें तो एनाकार्डियासी आएगा, मैंगो वाला है। प्राइमेटा तुम जानते ही हो, हम लोग सब प्राइमेटा में ही आते हैं, प्राइमेट्स, मंकी, एप्स वगैरह सब कुछ। कार्निवोरा, कार्निवोरा में बात करें तो दो फैमिलीज आती हैं, फेलिडी और कैनिडी। नेक्स्ट बात करें अगर सोलेनेसी में, सोलेनम, पिटूनिया और धतुरा, ये सब जीनस आते हैं। एनाकार्डियासी में मैंजीफेरा आता है, फेलिडी में पैंथेरा जीनस आता है, ये फैमिली है और इसमें फेलिस भी आ रहा है। और बाकी ये सब तुम्हारे नाम दे रखे हैं, साइंटिफिक नेम। एक बार रिपीट करोगे मेरे साथ। मैकोई का नाम सोलेनम नेग्रम, पोटैटो का नाम सोलेनम ट्यूबरोसम, ब्रिंजल का नाम सोलेनम मेलोंजेना, मैंगो का नाम मैंजीफेरा इंडिका, लॉयन का नाम पैंथेरा लियो, लियोपार्ड का नाम पैंथेरा पार्डस, टाइगर का नाम पैंथेरा टिग्रिस, कैट्स का नाम तो फेलिस, और डॉग्स का नाम क्या हो जाएगा तो कैनिस फैमिलियरिस। कैट्स यहाँ पे टैक्सॉन है, डॉग्स भी यहाँ पे क्या है, टैक्सॉन है। ये चार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट जल्दी से लो, हो चुका होगा। आगे बढ़ते हैं, एक मैं समझाता हूं एक चीज जो मुझे समझाना है यहाँ पे। Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. Kingdom rank पे कौन आएगा, एक एग्जांपल बताओ किसका ले लें, मैंगो ले लें, मैंगो फलों का राजा, हाँ, कीप प्लेट क्लीन और फैमिली गेट सीक, टोटल सेवन हो गए। चलो भाई, ट्रिक बड़ा सिंपल सा है, कीप प्लेट क्लीन और फैमिली गेट सीक, ये सिंपल सा यहां पर बात होता है। किंगडम रैंक पे मानकर चलते हैं, मैंने प्लांटी को ले लिया, फाइलम, यहां पे डिवीजन मुझे लेना होगा क्योंकि प्लांट की बात चल रही है, तो जिक्र किसका होगा? एंजियोस्पर्मी की बात करेंगे हम लोग, एंजियोस्पर्मी की बात। क्लास की बात करें तो डाइकॉटलेडनी हो जाएगा, डाइकॉट मैंने लिख दिया। ऑर्डर की बात करेंगे क्या हो जाएगा? सेपेंडल्स। अरे बोलने का ट्राई करो जल्दी से, फैमिली जल्दी से बताओ, फैमिली में क्या बात करेंगे? एनाकार्डियासी, एनाकार्डियासी। नेक्स्ट जीनस में क्या बात करेंगे? मैंजीफेरा। अब मत बोलना स्पीसीज में एक इंडिका बोलेंगे, इंडिका गाड़ी का नाम है छोटू, है ना, तो पूरा नाम क्या बोलेंगे? मैंजीफेरा इंडिका। ये पूरा का पूरा एक स्पीसीज इसको हम लोग बोलते हैं। ये हमारे पास टोटल सेवन Taxonomical Categories थे और इधर वाले। अब बात समझ रहे हैं यहां पर समझने वाली मैं क्या बताना चाह रहा हूं यहां पे तुम्हें वो समझना। क्या मैं कह दूं इधर वाले सारे के सारे कैटेगरीज हैं, इधर वाले सारे के सारे कैटेगरीज हैं, और इधर वाले को क्या बोला जाता है? टैक्सॉन बोला जाता है। अगर एक है तो टैक्सॉन, कई सारे हैं तो इनको क्या बोला जाएगा? टैक्सा बोला जाएगा। जो कैटेगरीज यहां पे होती हैं क्या ये फिक्स हैं, क्या ये इमेजिनरी हैं? सिर्फ इमेजिन ही तो कर सकते हैं कि कोई कैटेगरी नाम की चीज एग्जिस्ट करती है, लेकिन इधर वाले जो हैं टैक्सॉन की जो बात करते हैं क्या ये रियल हैं? और टैक्सॉन इसी के साथ साथ फिक्स्ड है, सॉरी टैक्सॉन इसी के साथ साथ क्या है? वेरिएबल है। वेरिएबल कैसे? आज मैंने तुम्हारी class में एग्जांपल लिया प्लांटी का, कल क्या पता मैं दूसरी class में एग्जांपल यहां पे एनिमेलिया का ले लूं। आज मैंने एंजियोस्पर्मी बताया, कल मैं किसी जिम्नोस्पर्म के बारे में एग्जांपल बता दूं। इधर वाली चीजें वेरिएबल हैं और रियल ही तो है, मैंजीफेरा इंडिका हम जानते हैं, लेकिन कहां बात होती है स्पीसीज की? तो ये सब बातें हैं छोटू सिंपल सिंपल सी। तो किंगडम रैंक पे प्लांटी आता है, फाइलम रैंक पे या डिवीजन रैंक पे यहां पे एंजियोस्पर्मी आता है। क्लियर होगी सारी चीजें? अब भाई एक एक कर कर सारी चीजें देखते हैं यहां पे, समझना जरा अच्छे से। अगर बात करते हैं स्पीसीज की, तो क्या जैसे मैं और तुम सेम स्पीसीज के हैं, हमारे मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स आपस में मिलते रहते हैं, और अगर एक ह्यूमन मेल है और एक ह्यूमन फीमेल है तो दोनों आपस में इंटरब्रीड कर कर ऑफस्प्रिंग बना सकते हैं और ऑफस्प्रिंग उनका फर्टाइल हो सकता है। ये डेफिनेशन होती है किसकी? स्पीसीज की। कुछ नाम है यहाँ पे, और काम की बात तो यहां से है, ये तो तुम्हें मालूम ही है कि इंडिका, ट्यूबरोसम और लियो, ये जो तीन नाम हैं ये सबके सब क्या हैं? स्पेसिफिक एपिथेट होते हैं। और जो पहली वर्ड है मैंजीफेरा, सोलेनम और पैंथेरा, ये सारे के सारे जेनरा में आते हैं। जेनरा क्यों बोला गया? जीनस का प्लुरल है जेनरा। आगे बात करते हैं, यहां से बहुत इंपॉर्टेंट लाइन स्टार्ट है।
एनसीईआरटी कहती है कि each genus may have one or more than one specific epithet बोलती है एनसीईआरटी। कहने का मतलब एक जीनस के पास एक से ज्यादा स्पेसिफिक एपिथेट हो सकते हैं। एग्जाम्पल मैंने लिया सोलेनम। सोलेनम एक जीनस है, सोलेनम टिबरोसम भी हो सकता है, सोलेनम मेलोंजेना भी हो सकता है, सोलेनम निग्रम भी हो सकता है, सोलेनम लाइकोपर्सिकम भी हो सकता है। कई सारे एग्जाम्पल आ गए। सोलेनम लाइकोपर्सिकम टोमेटो का एग्जाम्पल, टोमेटो का नाम है। Solanum, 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 क्या सबका जीनस सेम है? लेकिन सबके स्पेसिफिक एपिथेट बदल रहे हैं। एनसीईआरटी की लाइन अब, each genus may have one or more than one specific epithet. Clear है बात? और कई सारे के पास, जीनस के पास सिर्फ एक ही होता है। इसी को मोनोटाइपिक और पॉलीटाइपिक स्पीसीज भी कहते हैं हम। क्लियर है भाई? यहाँ पे कुछ कुछ साइंटिफिक नेम है, जैसे ह्यूमन बीइंग का तो होमोसैपियंस याद रखना है यहाँ पे। चलो भाई आते हैं हम लोग किसमें, जीनस पे। ये शुरू की जो दो लाइनें हैं बहुत ही खूबसूरत हैं। ये जो शुरू की दो लाइनें हैं बहुत ही खूबसूरत। समझते हैं हम अलग हैं इनका मतलब, लेकिन रियल मतलब क्या है वो देखते हैं। Genus comprises a group of related species. जैसे जीनस की बात अगर मैं करूं सोलेनम की, तो इसमें स्पीसीज आते हैं सारे के सारे। जैसे मान के चलो पोटैटो भी आ गया, मिस सोलेनम ट्यूबरोसम भी आ गया, लाइकोपर्सिकम भी आ गया, सब कुछ आ गया। Which has more characters in common in comparison to a species of other genera. क्या बोली जा रही है वो समझते हैं। जी वन मैंने एक जीनस को मान लिया, जी टू मैंने एक जीनस को मान लिया। मानकर चलते हैं जी वन में दो तरह के स्पीसीज यहाँ पे आ रहे हैं, एक एस वन मान लिया मैंने और एक एस टू मान लिया। वो तुम कुछ भी ले सकते हो, सोलेनम ट्यूबरोसम ले लो, सोलेनम लाइकोपर्सिकम ले लो, कुछ भी ले लो। एक और मैंने जीनस लिया, जैसे मानकर चलो यहाँ पे मैंने ले लूं फेलिस का जीनस ले लूं, और यहाँ पे अगर मैं बात करूं यहाँ पे फेलिस का ले लिया और यहाँ पे जीनस ले लूं मैं सोलेनम ले लूं, ठीक है, दो एग्जाम्पल ले लिया मैंने। इसके बाद एस वन और एस टू और एस थ्री और एस फोर। अब ये बात समझना, अगर मैं बात कर रहा हूं जी वन सोलेनम वाले की और इसके दो स्पेसीज हैं, कोई भी तुम इमेजिन कर लो, क्या आपस में बहुत ही सिमिलर कैरेक्टर्स मिलेंगे एस वन और एस टू में? जैसे पोटैटो और टोमेटो में मिलेंगे ना कैरेक्टर्स, इस तरह ही इसमें भी तो सेम वही मिलेंगे, मोर सिमिलर कैरेक्टर्स। लेकिन मानकर चलते हैं कि हम मान लें यहाँ पे स्पेसीज में एक एग्जांपल मान लें टोमेटो का, ठीक है, टोमेटो का मान लेते हैं, और यहाँ पे मान लेते हैं जो फेलिस की बात चल रही है इसमें मानकर चलते हैं कैट का। अब बात समझ में आई, टोमेटो और कैट में क्या लेस सिमिलर कैरेक्टर मिलेगा? क्योंकि हम S2 और S3 की बात कर रहे हैं, या S1 या S4 की बात कर रहे हैं, या S2 या S4 की बात कर रहे हैं। तो एक ही जीनस में मोर सिमिलर सिमिलर कैरेक्टर्स मिलता है उसके स्पीसीज में, और एक ही जीनस में मोर सिमिलर, लेकिन अगर दो अलग-अलग जीनस हैं तो लेस सिमिलर कैरेक्टर्स मिलता है। बात समझने वाली है, एनसीईआरटी की फिर से लाइन पढ़ना। Genus comprises a group of related species which has more characters. किसके पास ज्यादा कैरेक्टर्स हैं? जीनस के पास। In common in comparison to species of other genera. ये लाइन कहना चाह रही थी यहाँ पे एनसीईआरटी। और यहाँ पे कुछ साइंटिफिक नेम है, सब नाम मैंने बता रखे हैं। फेलिस में कैट आती है, ये चीज ध्यान रखना। और बाकी ये जीनस सोलेनम है जिसमें पोटैटो, ब्रिंजल, ये सब चीजें आती हैं। ओके, क्लियर है यहां तक सारी बातें? हाँ, चलो भाई आगे बढ़ते हैं, फैमिली में बढ़ते हैं। फैमिली की अगर बात करें, ये सब मैंने बता रखा है भाई, नंबर ऑफ सिमिलर कैरेक्टर्स वगैरह वो चार्ट में ही मैंने सारा कुछ यहाँ पे बता रखा है। और यहाँ पे ये वाली लाइन इंपॉर्टेंट है कि families are characterized on the basis of vegetative and reproductive features of plant species. ये वाली चीज ध्यान रखनी है, क्योंकि अगर मैं फैमिलीज की बात करूं तो मॉर्फोलॉजी अभी पलट सकते हो। फ्लो, जैसे मानकर चलो तुम फैबेसी ही ले लो ना, फैबेसी, सोलेनेसी, लिलेसी, ब्रासिकेसी, तुम कुछ भी ले लो एक एग्जांपल, उसमें देखोगे तो एनसीईआरटी ने दो पार्ट में बना रखे हैं उसको, एक वेजिटेटिव पार्ट बोल रखा है और एक पार्ट बोल रखा है रिप्रोडक्टिव फीचर्स। तो दो पार्ट हम उसको समझते हैं, उसके अकॉर्डिंग हमें फैमिली की सारी चीजें यहां पर आराम से मालूम चल जाती हैं। ये चीज याद रखोगे, सोलेनम, पिटूनिया और धतुरा, ये सब कौन से फैमिली में आते हैं? सोलेनेसी फैमिली में चीजें आती हैं। ऐसी ही बात करें तो पैंथेरा जो जीनस है, तो इसमें लॉयन, टाइगर, लेपर्ड वगैरह आता है, इसे कौन सी फैमिली में डाल देते हैं? फेलिडी में डाल देते हैं। और कैट वगैरह भी सारी चीजें किसमें आती हैं? फेलिडी में आती हैं। ऑर्डर की अगर बात करें तो बात करते हैं ऑर्डर में, तो ऑर्डर तो बढ़ते चले जा रहे हैं ना, हम Taxonomical Categories में हम आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, तो कैरेक्टर्स भी जो आगे है वो बढ़ता चला जा रहा है। ऑर्डर एक बड़ा कैटेगरी है जिसमें फैमिलीज इंक्लूड होती हैं, डेफिनेशन सबको क्लियर होगा। अब इसमें अगर बात करें यहाँ पे प्लांट फैमिलीज, कौन कौन से एग्जांपल हैं? कॉन्वोल्वुलेसी और सोलेनेसी, ये किसमें आते हैं? पॉलीमोनियल्स। अभी जो मैंने चार्ट दिया था ना, उसमें सारी चीजें मेंशन थी। और ऑर्डर कार्निवोरा में क्या आएगा? फेलिडी और कैनिडी। class की अगर बात करें तो class में ऑर्डर्स आते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे ऑर्डर प्राइमेटा में मंकी, गोरिल्ला, गिबॉन, एप्स वगैरह आते हैं। और इसके बाद ये चीजें आती हैं ऑर्डर कार्निवोरा वगैरह सब मैमलिया में ही आता है। class मैमलिया के पास टोटल 14 ऑर्डर के आसपास है। हमारी एनसीईआरटी इतना एक्सप्लेन नहीं करती, सिलेबस में भी नहीं है। किंगडम तो दो ही होंगे, एक प्लांट किंगडम होगा और एक एनिमल किंगडम यहां पे होगा। फाइलम की स्लाइड मिस हो गई है, फाइलम में कुछ और बात है नहीं, फाइलम में स्लाइड मिस हो गई है। फाइलम के लिए मैं लाइन पढ़ देता हूं। फाइलम में परम आता है, P A R A M, अभी मैंने ट्रिक बताया था। तो इसमें फाइलम वाली चीजें एनिमल्स के लिए आती हैं और जो प्लांट्स के लिए आती हैं वो डिवीजन। सिर्फ एनसीईआरटी ने थोड़ा सा बात किया है एनिमल किंगडम का कि अगर मैं बात करूं कॉर्डेटा की, तो कॉर्डेटा में नोटोकॉर्ड होगा, जो मोटा वाला होता है, जो नोटोकॉर्ड होता है। नोटोकॉर्ड मेसोडर्मल ओरिजिन का होता है, रॉड लाइक शेप होता है, जो एम्ब्रियोनिक पीरियड में तो बनता है, लेकिन जैसे जैसे हम अडल्ट होते चले जाते हैं, जैसे हम इस दुनिया में आते हैं, वो चीज वर्टेब्रल कॉलम में जाकर कन्वर्ट हो जाती है। एक नर्व कॉर्ड होता है, वो जाकर स्पाइनल कॉर्ड में कन्वर्ट हो जाता है। डॉर्सल हॉलो न्यूरल सिस्टम हमारे पास होता है। तो ये सब चीजें कैरेक्टर किसकी हैं? फाइलम कॉर्डेटा की। अब इसके बाद कुछ कुछ लाइनें इंपॉर्टेंट हैं, समझते हैं जरा इन लाइनों को क्या बोला जा रहा है। Taxonomical Categories जो हैं स्पेसीज से लेकर किंगडम तक, ये चीज बता रखी है असेंडिंग ऑर्डर में, स्पेसीज से किंगडम तक बढ़ते चले गए, जो डायग्राम में तुम देख सकते हो, इनको ब्रॉड कैटेगरीज बोलते हैं। तो पूछा जाएगा तुमसे टोटल Taxonomical Categories कितने हैं? 7। टोटल ब्रॉड कैटेगरीज कितने हैं? 7। टोटल ऑब्लिगेट कैटेगरीज कितने हैं? 7।
नेक्स्ट बात करते हैं सब कैटेगरी के बारे में। समझना सब कैटेगरी क्या होता है। जैसे बोला मैंने किंगडम, फिर मैंने बोला फाइलम, फिर मैंने बोला क्लास, फिर मैं बोलूँगा नहीं फाइलम के नीचे एक और क्लास जोड़ते हैं, सब फाइलम जोड़ देते हैं, इसके नीचे एक कैटेगरी सब फाइलम, ऐसे तुमने देखा होगा। इसके नीचे मैंने जोड़ दिया सब क्लास। क्या अब तो सात से ज्यादा हो जाएँगे ना, तो इनको क्या बोलते हैं? इनको बोलते हैं सब Categories बोलते हैं। अगर हम इनको डाल दें तो और भी तो साइंटिफिक प्लेसमेंट हो सकती है ना, और भी साउंड प्लेसमेंट हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मानकर चलता है स्कूल में जो मैंने ऑर्डर बताया, चेयरमैन है, डायरेक्टर है, प्रिंसिपल है, वाइस प्रिंसिपल है, इतने सारे लोग हैं तभी तो काम इफेक्टिव हो पा रहा है, तभी तो काम बहुत ही साउंड हो पा रहा है, बहुत ही सॉलिड हो पा रहा है काम। यही चीज यहां पे भी बात की गई है। यहां पे बात करें, ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैंने ये चीज बता रखी है तुम्हें। As we go higher from a species, अगर कहां चलेंगे हम, स्पेसीज से कहां चलेंगे, किंगडम की तरफ, the number of common characters goes on decreasing. Common characters ऊपर क्या होंगे, कम होंगे, और नीचे जो कॉमन कैरेक्टर्स होंगे वो क्या हो जाएँगे, ज्यादा हो जाएँगे। As we go higher from a species, species से किधर गए भाई, किंगडम की तरफ, तो जो कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ऊपर क्या हो जाएँगे, ऊपर हो जाएँगे, धीरे धीरे कम होते चले जाएँगे। लोअर the taxa, किसके बारे में बोला जा रहा है, मान के चलो स्पेसीज के बारे में। More are the characteristic that the member within the taxon share, इसके पास ज्यादा कैरेक्टर्स होंगे और बड़ा कैटेगरी है तो उसमें रिलेशनशिप एस्टेब्लिश कर पाना मुश्किल होता है। मैंने तुम्हें बताया था किंगडम फाइलम के बीच में रिलेशनशिप एस्टेब्लिश कर पाना बहुत मुश्किल होता है, क्लासिफिकेशन इसके चलते कॉम्प्लेक्स हो जाता है। अब यहां पर चार चीजें हैं, एक तो मैन है, एक हाउस फ्लाई है, एक मैंगो है, एक वीट है। मैं दो एग्जांपल्स ऐड करवाऊँगा जो पुरानी एनसीईआरटी में थी, पूछे जाने के पूरे चांसेस होते हैं, एक तुलसी और एक डॉग। आओ पहले डॉग की बात करते हैं। डॉग मैंने कॉमन नेम लिख दिया। चलो बायोलॉजिकल नेम बताओ डॉग का, कैनिस फैमिलियरिस, कैनिस याद रखोगे सिर्फ। हाँ भाई नेक्स्ट बात करते हैं अगर जीनस के बारे में, तो जीनस भी इसका क्या आ जाएगा, कैनिस। फैमिली की बात करें तो फैमिली कौन सा आ जाएगा इसका, ओफो फैमिली कौन सा आ जाएगा, जल्दी बोलो भाई, फैमिली कौन सा आ जाएगा डॉग का, तो डॉग का फैमिली क्या हो जाएगा, कैनिडी। ऑर्डर की बात करें तो ऑर्डर क्या आ जाएगा, कार्निवोरा। क्लास की बात करें तो क्लास किसमें आ जाएगा, कुत्ते मैमलिया में आते हैं। फाइलम की बात करें तो फाइलम किसमें आ जाएगा, कॉर्डेटा में आ जाएगा। ये लिख लेना एनसीईआरटी में। आगे मैं एक तुलसी की बात करता हूं। तुलसी का बायोलॉजिकल नेम क्या है, ट्रिटिकम एस्टिवम, सॉरी क्या मैं बोल रहा हूं यार, ओसिमम सैंक्टम, ठीक है, ओसिमम सैंक्टम। तुलसी का साइंटिफिक नेम क्या है, ओसिमम सैंक्टम। जीनस की अगर बात करें तुलसी का तो जीनस हो जाएगा ओसिमम, ये तो बात सिंपल सी है, पहला वर्ड को जीनस बोलते हैं। फैमिली की बात करें तो लैमिएसी आ जाएगा।
ऑर्डर की बात करें लैमियल्स आ जाएगा, यहाँ पे मैं सफिक्स भी बताने वाला हूँ। क्लास की बात करेंगे तो डाइकॉट आ जाएगा। डाइकॉट मोनोकॉट पत्ते आराम से पहचान लेते हो ना? हाँ भाई, जिसमें वेनेशन पैरेलल होगा क्या बोलेंगे? मोनोकॉट्स। ठीक है, अब इसमें देखो, इसमें कुछ कुछ मैं सफिक्स बता रहा हूं, वो चीज ध्यान रखना। अगर एल्स लग जाए, एल्स लग जाए तो बात समझना किसकी बात चल रही है, ऑर्डर के बारे में। अगर ए लग जाए, ए सी ई ए लग जाए तो समझना किसकी बात चल रही है, फैमिली के बारे में। फैमिली में जो सफिक्स होगा वो लगेगा ए सी ई ए ई फैमिली के लिए, और ऑर्डर के लिए क्या लगेगा, एल्स लगेगा। तो ओवरऑल बात करें, प्लांट में क्या लगती है सफिक्स, ऑर्डर के लिए एल्स लगता है, और एनिमल्स में आ लगता है। और फैमिली में क्या लगता है एनिमल्स के लिए, ए ही लगता है, और मैंगो में क्या लगता है, ये। तो ये चीज याद होना चाहिए। एक बार मेरे साथ रिपीट करोगे, मैन का ऊपर से नीचे तक तुम कॉपी के आखिरी पन्ने पे जाओ और कॉपी के आखिरी पन्ने पे किंगडम से लेकर लिखो स्पेसीज तक, और पूरी चीजें लिखने की कोशिश करो। फिर उसके साथ हाउस फ्लाई का लिखने का कोशिश करो, बिल्कुल मेरे साथ। मैंगो का पीछे लिखने की कोशिश करो, वीट का लिखने की कोशिश करो। वीडियो को पॉज करो और जल्दी से लिखने की कोशिश करो। ओके, तो ये हमारा इसी के बीच खत्म हो गया Taxonomical Categories. इसमें इंपॉर्टेंट चीजें कौन है जो एग्जाम में पूछी जाती हैं, एनाकार्डियासी, सेपेंडल्स, कहां गया डिप्टेरा, डिप्टेरा, मसीडी। मतलब देखो ओवरऑल जो इंपॉर्टेंट चीज है ना, फैमिली ऑर्डर क्लास, तुम बोलोगे हम तो यही भूल जाते हैं, यही पूछते हैं क्या वो एग्जाम में, है ना, सच्चाई यही है। इसी के साथ हमारा ये चैप्टर जो है पूरी तरह से खत्म हो रहा है, ये सॉरी टॉपिक खत्म हो गया Taxonomical Categories. इसके बाद अगली class में हम लोग बात करेंगे टैक्सोनॉमिकल एड्स के बारे में। इसकी प्रैक्टिस करने वाले हैं हम लोग Unacademy के स्पेशल class में, नीचे लिंक है, जल्दी से एनरोल कर लो उसे। शाम चार बजे मिलेंगे। पढ़ो तो एक दीवाने की तरह, क्योंकि तुम्हें दुनिया का सबसे बेहतरीन डॉक्टर जो बनना है। बाय बाय बच्चों।